नमस्कार दोस्तों, स्वागत इस नई वीडियो में। बात करने वाले हैं एक नई गवर्नमेंट vacancy के बारे में जो भारतीय सेना यानी इंडियन Army के द्वारा जो है निकल के आ रही है। ये vacancy फ्रेंड जो है मिलिट्री इंजीनियरिंग जो कॉलेज है पुणे में, CME जिसका शॉर्ट फॉर्म होता है College of Military Engineering, वहां की vacancy निकल के आ रही है। इसमें कई तरह के अलग अलग पोस्ट हैं, जैसे कि स्टोर कीपर है, ड्राइवर है, कुक है, एलडीसी, एमटीएस, लश्कर, लेबोरेटरी अटेंडेंट, इलेक्ट्रीशियन जैसे जो है तेईस तरह के पोस्ट यहाँ पे निकाली गई। अगर आप सिर्फ दसवीं पास हैं तो आप एमटीएस के लिए आवेदन दे सकते हैं, एलडीसी के लिए बारहवीं पास है। इस तरह से जो है अलग अलग ट्रेड वाइज भी vacancy निकाली गई है। तो हम इस वीडियो में जो इसके शॉर्ट Notification को जानेंगे। सबसे बड़ी खासियत यह फ्रेंड्स की फॉर्म भरने के लिए आपको कोई भी एप्लीकेशन फी नहीं देना है और ऑनलाइन मोड में आपको फॉर्म को अप्लाई करना है। इसका जो सिलेक्शन प्रोसेस है, एज लिमिट, इसकी वजह से किस पोस्ट के लिए क्या क्वालिफिकेशन है, सैलरी क्या है, सब चीज यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। और किस तरह से सिलेक्शन होगा, पहले रिटन एग्जाम कि पहले दौड़ होगा कि पहले आपका ट्रेड टेस्ट होगा, क्या होगा, हम सब चीज यहाँ पे डिस्कस करेंगे इस vacancy के रिगार्डिंग। तो वीडियो को फ्रेंड्स आप लास्ट तक देखते रहिए, संपूर्ण जानकारी फ्रेंड्स आपको इस vacancy के बारे में हम यहाँ पे शेयर करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं ये जो है ऑफिशियली Notification जारी किया गया है क्योंकि government of India ministry of defence के द्वारा जारी किया गया है। College of Military Engineering जिसका शॉर्ट फॉर्म जो है CME है, तो यहाँ पे पुणे की vacancy है। सबसे पहले हम इसका जॉब लोकेशन समझ लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, इसका जो जॉब लोकेशन होने वाला है वो पुणे में होने वाला है। और यहाँ पे देख सकते हैं इन्होंने जो है इंडियन Army की ऑफिशियल वेबसाइट पे जो है इन्होंने दिखाया हुआ है कि CME यानी College of Military Engineering एक कॉलेज है जहां पे जो है इतने तरह की vacancy, यानी जो मैंने अभी आपको बताया store keeper, driver, cook, LDC, MTS जैसे जो है तमाम तरह के पदों पर vacancy निकाली गई है। तो आपका जॉब लोकेशन होगा फ्रेंड्स वो होगा CME Pune में, यानी पुणे में आपका जो है यहाँ पे जॉब लोकेशन रहने वाला है। और जो भी चीजें होगी आपका सिलेक्शन प्रोसेस में, जैसे रिटन एग्जाम होगा, ट्रेड टेस्ट होगा, स्किल टेस्ट होगा, वो सब आपके पुणे में ही होने वाले हैं। तो ये vacancy फ्रेंड जो है पुणे के थ्रू निकल के आ रही है, जो कि CME से निकल के आ रही है, यानी College of Military Engineering से निकल के आ रही है। समझ गए आप? अब आइए जान लेते हैं इसके फुल Notification के बारे में। देखिए फ्रेंड्स, बोला गया है कि application are invited from Indian national to filling up the following group C vacancy. Group C type की vacancy रहेगी और इसमें जो है एक सौ उन्नीस पद है जिसमें तेईस तरह की अलग अलग vacancy है। तो एक एक करके हम डिस्कस करेंगे। हम आते हैं नीचे से डिस्कस करने वाले हैं। देखिए सबसे पहला जो पोस्ट है वो है लश्कर के, इसमें लेवल वन आपको सैलरी देखने को मिलेगी और इसमें एसेंशियल क्वालिफिकेशन मैट्रिक पास है तो फॉर्म को अप्लाई करेंगे। इसमें तेरह पदों vacancy निकाली गई है। इसकी वजह से एमटीएस की पोस्ट है, इसमें भी एसेंशियल क्वालिफिकेशन देख सकते हैं सिर्फ मैट्रिक पास बोला गया है, इसमें उनचास पोस्ट रहने वाले हैं। इसकी वजह से लेबोरेटरी अटेंडेंट के पोस्ट हैं, इसमें भी मैट्रिक पास बोला गया है और बोला गया है आपके पास एक्सपीरियंस होनी चाहिए लेबोरेटरी में, तो इसमें आपको दो पोस्ट रहने वाले हैं। इसी तरह से स्टोर मैन की एक पोस्ट है, इंजन आर्टिफिसर के देख सकते हैं फ्रेंड्स यहाँ पे एक पोस्ट रहने वाले हैं, मैट्रिक के साथ साथ जो है उसमें एक साल का एक्सपीरियंस बोला गया है। पेंटर के पोस्ट रहने वाले हैं। तो इस तरह से vacancy निकाली गई है। ब्लैक स्मिथ के हैं, उसके बाद से मैकेनिस्ट वुड वर्किंग के पोस्ट है, इलेक्ट्रीशियन के पोस्ट है, कारपेंटर के पोस्ट है। कारपेंटर में देखिए पांच पोस्ट है। इसमें बोला गया कि आप मैट्रिक पास हैं, साथ ही साथ एक साल का आपको जो है कारपेंटर में एक्सपीरियंस है तो फॉर्म को अप्लाई करेंगे। इसके बाद से मोल्डर की वैकेंसी है। इसके बाद से यहाँ पे फीटर की वैकेंसी है, कुक की वैकेंसी है। कुक में आपको तीन पोस्ट देखने को मिलेंगे, दसवीं पास होनी चाहिए और बोला गया कि मिनिमम एक ईयर का जो है कुकिंग में आपको एक्सपीरियंस होनी चाहिए, जैसे कि होटल में या मेस में। उसके बाद से सेंट मॉडलर की वैकेंसी है। उसकी वजह से लाइब्रेरी क्लर्क की वैकेंसी, लाइब्रेरी क्लर्क में जो है बोला गया कि बारहवीं पास होने चाहिए और एक साल का एक्सपीरियंस बोला गया है। इसकी वजह से सिविलियन मोटर ड्राइवर की ड्राइवर की वैकेंसी है, मैट्रिक पास बोला गया, इसमें तीन पोस्ट रहने वाले हैं। इसकी वजह से स्टोर कीपर की वैकेंसी है, इसमें भी बारहवीं पास बोला गया है और एक साल का एक्सपीरियंस बोला गया है स्टोर कीपर में, इसमें दो पोस्ट रहने वाले हैं। इसके बाद से बारहवीं पास पे बहुत ही शानदार छह नंबर की वैकेंसी है लोअर डिविजन क्लर्क की, एलडीसी की पोस्ट रहने वाली है, बारहवीं पास है और आपको कंप्यूटर टाइपिंग आती है 35 वर्ड पर मिनट इंग्लिश में या हिंदी में 30 वर्ड पर मिनट, दोनों में से कोई एक टाइपिंग आती है तो आप फॉर्म को अप्लाई करेंगे। इसमें 14 यहाँ पे आपको पोस्ट रहने वाले हैं। तो ये बारहवीं पास के लिए केवल वैकेंसी है। तो इतने तरह की वैकेंसी फ्रेंड्स आप देख सकते हैं निकाली गई है। ज्यादातर वैकेंसी फ्रेंड जो है आपको एक्सपीरियंस में बोला गया है, लेकिन कुछ ऐसे वैकेंसी जो बिना एक्सपीरियंस के, जैसे कि यहाँ पे लोअर डिवीजन क्लर्क है और आप डायरेक्टली नीचे आएंगे ना तो ये देख सकते हैं लश्कर की वैकेंसी है और एमटीएस की वैकेंसी है। एमटीएस में सबसे ज्यादा पोस्ट है जो कि उनचास पोस्ट है। उसकी वजह से एलडीसी में सबसे ज्यादा पोस्ट है जो कि चौदह पोस्ट है। तो ये दसवीं पास पे है और एलडीसी वाली बारहवीं पास पे है। तो ये वैकेंसी निकल के रहे। टोटल यहाँ पे देख सकते हैं एक सौ उन्नीस पदों पे वैकेंसी जो है निकाली गई है। तो आप वैकेंसी समझ गए होंगे कितनी वैकेंसी है, किसके लिए क्या क्वालिफिकेशन है और सैलरी भी यहाँ पे आपको दिखाई गई है जो कि मैंने आपको बता दिया। अब बात आती है इसका ऑनलाइन अप्लाई फॉर्म के बारे में। देखिए फ्रेंड्स, बोला गया कि ऑनलाइन मोड में आपको एप्लीकेशन जो फॉर्म को अप्लाई करना, जो कि इसी वेबसाइट से फॉर्म फिलअप स्टार्ट हो रहा है। और इसमें बोला गया कि आपको जो कोई हार्ड कॉपी सेंड करने की आवश्यकता नहीं है, प्रिंट आउट वगैरह। और आपको जो ऑनलाइन एप्लीकेशन मैंडेटरी है फॉर्म भरने के लिए, यानी ऑनलाइन जैसे इसका स्टार्ट होगा उस दिन से मैं आपको फॉर्म फिलअप करके एक वीडियो बना दूंगा कैसे फॉर्म को अप्लाई करना है। और कल से जो इसका ऑनलाइन स्टार्ट हो रहा है, अभी मैं बताऊंगा डेट। यहाँ पे देखिए बात आती है एलिजिबिलिटी के बारे में, क्वालिफिकेशन के बारे में। तो एलिजिबिलिटी तो मैंने बता दिया स्टार्टिंग में ही किस पोस्ट के लिए क्या क्वालिफिकेशन है। एज लिमिट समझ लेते हैं। तो एज लिमिट बोला गया कि सभी पोस्ट के लिए, जनरल के लिए अठारह से पच्चीस ईयर्स की उम्र सीमा है तो फॉर्म को अप्लाई करेंगे। सीएमडी को छोड़ के बोला गया है अठारह से तीस वर्ष होनी चाहिए। और यहाँ पे बोला गया जो डेट काउंट करे जाएंगे, जो क्रूशियल डेट है वो फॉर्म फिलअप के लास्ट डेट पे काउंट करे जाएंगे, जो भी एज है, क्वालिफिकेशन है, सब चीज। फॉर्म फिलअप का जो लास्ट डेट बोला गया, देखिए बोला गया last date submission of online application form जो बोला गया है वो बोला गया 25 फरवरी 2023 है। तो इस वेबसाइट से जो है फॉर्म फिलअप स्टार्ट हो रहे हैं कल से, यानी 4 फरवरी से जो फॉर्म फिलअप स्टार्ट हो रहा है। जैसे फॉर्म फिलअप स्टार्ट होंगे मैं आपको एक सेपरेट वीडियो बता दूंगा कैसे फॉर्म को अप्लाई करना है, वो वीडियो पहले देख लीजिएगा, स्टेप बाय स्टेप मैं आपको एक फॉर्म फिल करके बता दूंगा। फिलहाल यहाँ पे जान लेते हैं इसका स्क्रीनिंग और सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा। देखिए सबसे पहले आपका फॉर्म जब आप अप्लाई कर देंगे तो आपका स्क्रीनिंग होगा, यानी फॉर्म जो है देखा जाएगा किसका सही है किसका गलत है, एज के अकॉर्डिंग सब चीज सही है कि नहीं है। उसके बाद से आपका Admit Card जारी होगा रिटन एग्जाम के लिए। उसके बाद से स्किल टेस्ट या प्रैक्टिकल टेस्ट आपके यहाँ पे कंडक्ट करे जाएंगे। जैसे कि बोला गया है स्किल या practical test will be carried out in respect of LDC और सीएमडी, यानी जो एलडीसी है, कुक है, इनके लिए जो है स्किल टेस्ट या प्रैक्टिकल टेस्ट भी कंडक्ट करे जाएंगे। जैसे टाइपिंग वगैरह कराया जाएगा, कुकिंग है तो कुकिंग करवाया जाएगा। तो जिस भी ट्रेड से अप्लाई करेंगे उसका भी यहाँ पे आपको स्किल टेस्ट होगा। रिटन एग्जाम यहाँ पे जो है आपको बताई गई है। यहाँ पे देखिए मोड ऑफ सिलेक्शन फिर से बताया गया है। यहाँ पे देखिए आपको और भी जानकारी बताई गई विकलांग वगैरह के लिए क्या चीजें हैं। इसकी वजह से यहाँ पे नो एक्स्ट्रा वेटेज आपको दिया जाए, कोई जो है एक्स्ट्रा वेटेज नहीं दिया जाएगा अगर आपको ज्यादा क्वालिफिकेशन है तो। Syllabus जो होगा रिटन टेस्ट होगा जो कि इसके वेबसाइट पे प्रोवाइड करे जाएंगे। तो Syllabus अभी इसका जानकारी नहीं आया हुआ है। और यहाँ पे बोला गया एग्जाम सेंटर जो होगा वो आपको पुणे में होगा। तो मैंने आपको ये चीज स्टार्टिंग में ही बता दिया कि जो भी सिलेक्शन प्रोसेस होंगे जैसे कि रिटन एग्जाम, स्किल टेस्ट, वो सब आपको पुणे महाराष्ट्र में कंडक्ट करे जाएंगे, जो कि पिंपरी चिंचवाड़ में इसका जो है ऑफिस है, वहीं पे सारी चीजें होंगे। और जो भी चीजें होगी वो आपको जो है Admit Card जारी करे जाएंगे ऑनलाइन के माध्यम से, और आप Admit Card डाउनलोड करेंगे, उसके बेस पे आपको जो है रिटन एग्जाम या टेस्ट टेस्ट सब चीज आपको जो है कंडक्ट करे जाएंगे। तो ये वैकेंसी निकल के आ रही है। जैसे फ्रेंड्स फॉर्म फिलअप स्टार्ट होगा, मैं आपको एक वीडियो लेकर आऊंगा कैसे आपको जो है फॉर्म को अप्लाई करना है ऑनलाइन मोड में। कल से फॉर्म फिलअप एक्सपेक्टेड है कि स्टार्ट हो रहे हैं। और यहाँ पे एक चीज और बोला गया है, अगर मान लीजिए आप एमटीएस के लिए आवेदन देना चाहते हैं, यहाँ पे देखिए बोला गया है मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए अगर आप आवेदन देना चाहते हैं तो इसमें आपको जो है ड्यूटी जो करनी होगी वो आपको सफाई वाला, वॉचमैन, गार्डनर और मैसेंजर जैसे पोस्ट आपको शामिल रहेंगे। इस सबके टास्क आपको जो है दिए जाएंगे, तो आपको यहाँ पे समझना होगा। तो ये वैकेंसी फ्रेंड्स निकल के आ रही है। आपको वीडियो कैसा लगा फ्रेंड्स कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अगर आपके मन में कोई भी डाउट्स है, कमेंट है, कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, हमें दीजिए इजाजत और देखते रहिए DS helping forever. Thank you for watching. जय हिंद।
Audio Jungle.